देश्वाशी के लोगों के लिए समाने तहाई ये चंदगर्ण बुरा नहीं है ये चंदगर्ण उनको लाब देगा लेकिन इस चंदगर्ण की वजह से प्रतिष्ठा पर आचा सकती है उसका ये ग्रहर थोड़ा सा समस्याइं लेकर आता निखाई दे रहा है भाग्य पक्ष को ये ग्रहर आपके कमजोर कर रहा है इस वजह से आपको बहुत सारे निर्णे लेने में मुश्वाशी के लोगों के लिए स्वास्त को लेकर ये समय थोड़ा सा कमजोर है परंतु कुल मिला क समय आपके लिए ठीक है कुछ परिशानियां और संघश तो अवश्य बढ़ेंगे लेकिन अचानक आपका कोई रुका हुआ कारे बनने से आपको असीम आनंद की प्राप्ति भी होगी आप पर इस चंद ग्रहन का जो प्रभाव मैं देख रहा हूँ वो स्वास्त को लेकर बहुत अच्छा नहीं है इसलिए आप अपने स्वास्त का ख्या लखे आपके लिए चंद ग्रहन का प्रभाव बहुत बुरा तो नहीं होगा लेकिन सिंग्राशी के लोगों को अपने परिवार का विशेश रूप से ध्यान रखना होगा मित्रों से और पार्टनर से बिगर सकती है इस बात का भी इस ग्रहन का शुप प्रभाव नहीं कहा जा सकता जिन से आप प्रविम करते हैं वहाँ कोई परिशानी हो सकती है या आपके विद्या में कोई बाधाउत्पन हो सकती है एक वर्श तक आप दोशीम करते हैं यूफो यह चंदगण को नकसान नहीं दे रहा है बल्कि लाप भी दे सकता है खास तोर से यदि आप घर बनवाना चाहते हैं या कोई जमीन बेचनी चाहते हैं कोई खरीदनी चाहते हैं या जमीन से संबंदित किसी वैपार में आना चाहते हैं तो ये आपको वहाँ लाँ लाँ को थोड़ा सभल के चलना होगा खास तोर से दिसंबर तक का समय उनके लिए बहुत अच्छा नहीं है उसमें भी आक्टूबर तक आपको विशेश साधानी बरतनी होगा आप अपने कुटूम का ख्याल लखें रिष्टनातों का ख्याल लखें और साथी साथ अपने धन का भी ख्याल लखें आपका धन वेस्ट हो सकता है जल्दबाजी में आकर बिना अध्यन किये कहीं भी धन का निवेश मत कीजेगा और धन का निवेश करते समय ऐसे लोगों का साथ जरूर पकड़ियेगा जो आपके शुबचिंतक हों और उनकी सला आप मानियेगा भी आपकी राशी में ये ग्रहन पढ़ रहा है इसलिए आपको ज्यादा साथभानी की आउशकता है मैं यदि कहूं तो आपको अपने मन पर बहुत काबू रखने की जरूरत है विचारों पर बहुत काबू रखने की जरूरत है बार बार ये समय एक वर्शता का आपको डिप्रिस करने की कोशन यू तो ये चंदगर्ण आपके लिए बिल्कुल भी बुरा नहीं है चिंता तो बिल्कुल मत कीजेगा हाँ स्वास्त का आपको विश्य शुरूप से ध्यान रखना होगा प्राशी के लोगों के लिए चंदगर्ण अच्छे प्रभाव देने वाला से दो होगा बस दो चीजों का आपको ध्यान रखना होगा पहली चीज आपकी सेहत वो गरबर कर सकती है और दूसरी चीज है